दोस्तों यूट्यूब पे ऐसे कई सारे वीडियोज हैं जिसमें IDFC first bank में Zero balance account opening का प्रोसेस बताते हैं। तो मैं भी काफ़ी दिनों से खोज रहा हूं कि IDFC first bank में ऑनलाइन घर बैठे Zero balance account कैसे ओपन कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि IDFC first bank में Zero balance account घर बैठे ओपन कर सकते हैं या फिर नहीं। तो सबसे पहले हम चल जाते हैं अपने क्रोम ब्राउज़र में और यहाँ पे सर्च करते हैं IDFC zero balance account. तो यहाँ पे हमारे पास दो ऑप्शन आता है, प्रथम saving account IDFC first bank और future saving account zero balance account online. तो चलिए हम दोनों पे देखते हैं क्लिक करके कि Zero balance account open होता है या फिर नहीं होता है। तो पहले हम प्रथम सेविंग अकाउंट पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे Zero balance account है ऊपर जैसा कि बताया जा रहा है, और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करते हैं तो सारा कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। Zero balance account, monthly interest rate और एटीएम का जो भी कैश विड्रॉल वगैरह सारा कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाता है। लेकिन इसमें आपको एक चीज़ मिलता है, वो आपको अप्लाई करने का बटन ही नहीं मिलता है। देखिए कहीं पे भी अप्लाई करने का आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा। यहाँ पे अप्लाई ना हो, लेकिन ये पर्सनल लोन के लिए है, अकाउंट ओपनिंग के लिए कहीं पे भी अप्लाई का बटन नहीं है। इस पेज पे आपको कहीं पे भी ओपन अकाउंट का ऑप्शन नहीं मिलेगा या फिर अप्लाई नाउ का ऑप्शन नहीं मिलेगा, जिससे आप zero balance account online open कर पाएँ। तो चलिए यहाँ पे एक और हम बैक आ जाते हैं। यहाँ पे एक और हमारे पास सेविंग अकाउंट है, फ्यूचर सेविंग अकाउंट, जो कि IDFC first bank का ही है। तो इस पर क्लिक करके देखते हैं, शायद इसमें हम अप्लाई करने का ऑप्शन मिल जाए। तो यहाँ पे भी Zero balance account है, तो चलिए यहाँ पे भी देख लेते हैं कि ऑप्शन है या फिर नहीं है। तो यहाँ पे भी आपको कहीं पे भी आपको अप्लाई नाउ का या फिर ओपन अकाउंट का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपको जो भी यूट्यूब वीडियोस पे मिलते हैं IDFC first bank में ऑनलाइन घर बैठे Zero balance account open कर सकते हैं। तो IDFC first bank में अगर आप Zero balance account open करना चाहते हैं तो ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है। हाँ, ब्रांच में जाके आप कोई भी IDFC first bank की ब्रांच में जाके Zero balance account open कर सकते हैं, वहाँ पे आपको मिल जाएगा और बैंक द्वारा आपका Zero balance account open कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन से घर बैठे Zero balance account open करना IDFC first bank में, तो आपको वो ऑप्शन नहीं मिलता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आपको IDFC first bank पे सेविंग अकाउंट ओपन करना है, घर बैठे ब्रांच नहीं जाना चाहते हैं, लेकिन वो मेंटेनेंस वाला अकाउंट होगा, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर टाइप करना होगा IDFC first bank. तो चलिए हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं, IDFC search करते हैं तो यहाँ पे देखिए IDFC first bank का ऑफिशियल वेबसाइट आ गया है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको देखिए बड़ा बड़ा बैनर मिल जाता है कि आपको सिक्स परसेंट का इंटरेस्ट रेट दिया जाता है और यहाँ पे आपको देखिए ओपन सेविंग अकाउंट का ऑप्शन मिलता है। आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको देखिए यहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाएगा, जहाँ से आप अपना IDFC first bank में सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। लेकिन ये मेंटेनेंस वाला अकाउंट है, ये Zero balance account नहीं है। यहाँ पे भी लिखा हुआ है, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ।
तो देखिए यहाँ पे आपको सेविंग अकाउंट में आप नीचे से स्क्रॉल करेंगे, ऊपर अपना जो भी बेसिक डिटेल है वो आप फिल करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दो सेविंग अकाउंट आपको मिलता है, एक पच्चीस हज़ार रुपये मेंटेन करने वाला और दूसरा दस हज़ार रुपये मेंटेन करने वाला। तो दस हज़ार रुपये मेंटेन करते हैं तो उसमें आपको देखिए क्लासिक डेबिट कार्ड दिया जाता है और दस हज़ार मेंटेन करते हैं तो उसमें आपको देखिए ये ऑप्शंस आपको देखने को मिलता है, जिसमें आपको मंथली दस हज़ार रुपये मेंटेन करना होगा। साथ में आपको डेली वन लाख का कैश विड्रॉल मिल जाता है डोमेस्टिक एटीएम पे और साथ में आपको डेढ़ लाख डेली परचेस लिमिट मिल जाता है। आईएमपीएस फ्री चेकबुक वगैरह सब कुछ आपको मिल जाता है, जो कि यहाँ पे कोई भी उसके लिए हिडन चार्ज नहीं है। वहीं पे आप यहाँ पे पच्चीस हज़ार रुपये एवरेज मंथली बैलेंस वाला अकाउंट ओपन करते हैं तो वहाँ पे डेली आपको देखिए दो लाख रुपए कैश विड्रॉल मिल जाता है। साथ में आपको चेकबुक आईएमपीएस मिल जाता है, लॉन्ज एक्सेस की फैसिलिटी मिल जाता है, प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। तो ये ऑप्शन है, अब यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं, जो कि अब नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा। आप यहाँ पे अपना पूरा फिल करेंगे, अपना जो भी बेसिक डिटेल है वो डालने के बाद देखिए नीचे आपको देखिए दिखेगा प्रोसीड टू ओपन अकाउंट। तो दोस्तों IDFC first bank में Zero balance account opening का कोई भी ऑनलाइन प्रोसेस नहीं है। आप ऑनलाइन अकाउंट अगर ओपन करते हैं तो आपको पैसे मंथली मेंटेन करने होंगे और मेंटेन नहीं करते हैं तो उसके लिए आपको चार्जेस देने होंगे। तो दोस्तों आप जितने भी यूट्यूब पे वीडियोस देखते होंगे कि IDFC first bank में Zero balance account घर बैठे ऑनलाइन ओपन कर सकते हैं, तो दरअसल वो सारे वीडियोस फेक है। IDFC first bank में online zero balance account opening का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है। हाँ, ब्रांच जाके आप ब्रांच के द्वारा Zero balance account open कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है।